उत्तर प्रदेश में जहरीली सरापकान को लेकर विपच लगातार योगी सरकार पर हमलावर है उत्तर प्रदेश के आपकारी मंत्री हमारे साथ है हम उनसे बात करेंगे कि पूरा घटना क्रम क्या रहा हो सरकार की तरब से अब तक क्या कारेवाई की गई है जो घटनाएं अभी छे तारीकों और उसके बाद दो दिन बाद साहरनपुर में आठ तारीकों ये दो अलग-अलग घटनाएं थी कुशी नगर में जो खटना हुई थी उसमें आठ लोग के मित हुई थी और गाउं मोले के चिनिस करने तक तदकाल उसमें मुकर्मा लिखके और दो विक्ति को गरिफ्तार किया गया और उसके बाद उसकी चानबीन शुरू की गी उसमें जहां तक हमारे आपकाली अधिकालियों की मिली भगट की सवाल आती है तो उसमें से चार लोग को अच्छे लोग को हमनों ने निम्बट कर दिया जिलापकाली अधिकाली से लेके नीचे तर ये कारवाई हुई उसमें पिर इसके बाद अभी इसकी जाच अभी और चल रही है और इसमें कुछ तत्रिये भी मिल रहे हैं कि शैद ये शराब कर इसका जो निर्माण हो रहा था ये बगल के बॉर्डर पार करके किसी एक गाउं में हो रहा है अब इसकी पुष्टी के लिए भी हम वहां के पुलीश जर्दिक्षक और जिरादी का रिपोर्ट का इंतजार कर रहे हैं तो ये एक बात हुई अभी दूसी बात जो सहरनपूर में जो घटना हुई थी इसके एक समारों में या एक पेलिवी में वहां पर लोग एकठा हुए थे हर्दुआर के जनपर हर्दुआर के किसी एक करें 23 लोग का जो मेरत मेडिकल कॉलेज में उनकी अभी पुष्टी नहीं हुए मेडिकल रिकॉर्ट से अभी ये साफ नहीं हुआ कि उसमें किस कारण से उनकी देट हुई है ये दो लागल चीज है जहां तक सहरनपूर की बात है वहां भी ततकाल इन दोनों राज्यों के पुलीस अदिक्ष्ट ने चापा मारकर दो लोग को शुरू में गिर्फतार कर दिया था पांच लोग और गिर्फतार हुए इस समय उसमें भी हम लोग ने सीधा सीधा वहां तक पता लगा लिया है और उसकी भी शायद आज एकल में पुष्टी हो जाएगी कि जहां तक उ नेटवर्क बनाता हुए दोनों जगे हम लोग ने देखा है कि एक नेटवर्क के रूप में वहां चलना था काम तो यह तो यह दोनों घटना के कारणी इस सब हुआ है आगे अगर हम देखेंगे तो पहले भी यह घटना हुई है जिनको हम लोग ने सक्ति से उसमें कारवा जिसका जो वो था हेड था यह मुलाइम सिंग यादव नाम का एक मुक्ती था जो पहले भी उसमें आरूपी था दो जार तेरा में जब 41 लोग मरे थे उनको गिरिफतार करके उनके पर गैंक्स्टर राक्त लगा कि और तमाम धारा लाके उनको बन किया जो आज तक बन पड जाटा के संबंदित थे वो भी अभी से जेल से छूटे हैं एटा में भी यही हुआ था पहले और ऐसे तमाम जगे जहां हम लोग पता लगाते हैं जहां भी कहीं राजनेतिक संदक्षन किसी पार्टी द्वारा हो या किसी भी द्वारा हो इधर हम लोग पूरी सक्ती से सभ पर मारे उन पर भी नजर रखा जाएगा कि वो किसी से जुड़े तो नहीं है किसी राजनेतिक संदक्षन के द्वारा तो नहीं है या किसी माफिया गिरों के द्वारा नहीं है इन सब का जाट है इसा आप कौन कौन से उपाय कर रहे हैं कि पूरी तरह से और आपका एक जैसे यह कुशी नगर जारनपुर में दिख रहा है जिसमें इन लोग भारी माता में निर्माड करते हैं उसमें केमिकल मिलाते हैं तो वह एक बहुत बड़ा हाथा बन जाता है और जगे हम लोग प्रयास करते हैं कि जो गाउं में जो बनता है उसको उसको भी हम लोग पहल करने के आवशकता ऊगी जहां इस तरह की असर्शतत लोग हैं और गरी ही नियापन पर जिवन यापन करते हैं उनका रोजगार क्रैंदक पर किसी तरह उनको मोडना पड़ेगा यह कि यह किसी तरह समाप्थ हो इस पर हम लोग कुछ यूद्ना बनाने के सोच रहे यह थे उत्रप्रदेश के आपकारी मंत्री जैपरताप सिंग जिनका यह कहना है कि इस पूरे घटना क्रम को लेकर समाजवादी पार्टी के कारिकरता या समाजवादी पार्टी से जुड़े लोग इस सरापकान को लेकर सामिलते सरकार कारिवाई कर रही है